Hello students, welcome back in HORT 222 Production Technology for Ornamental Crops, Medicinal Aromatic Plants and Landscaping. Lecture 6 Rose Cultivation in Open Condition. अपना जो पिछला लेक्चर था जिसमें अपने इंट्रोडक्शन टू रोज़, जिसमें रोज़ का इंट्रोडक्शन पढ़ा था कि रोज़ के कौन कौन सी स्पीसीज़ हैं, उनके क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, या रोज़ को किस प्रकार से क्लासीफाइड किया जा सकता है, जैसे पोलियंथा है, हाइब्रिड टी है, टी रोज़ है, तो किस प्रकार से या किसके क्रॉस से ये डेवलप हुए, या फिर अपने उसके अंदर कुछ हिस्ट्री के बारे में जो गुलाब की हिस्ट्री है उसको देखा था। तो इस टॉपिक के अंदर अपने Rose Cultivation देखेंगे कि रोज़ की किस प्रकार से उगाया जा सकता है या उगाया जाता है, ठीक है। तो ये वाला जो टॉपिक है, कई बार क्या होता है कि जो क्वेश्चन पूछा जाता है एग्ज़ाम के अंदर वो Rose Cultivation पूछता है कि Rose Cultivation लिखो, तो आप इस टॉपिक को पूरे के पूरे टॉपिक को आप लिख सकते हो Rose Cultivation के अंदर, ठीक है, जितना भी आपके याद रहे वैसे तो, तो उसको लिख सकते हो। और इसमें भी ये होता है कि कई बार क्वेश्चन वो पूछता है कि प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन रोज़ की, तो वो जो मैं प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन है उस पर मैं अलग से एक लेक्चर बनाऊंगा, वीडियो बनाऊंगा, जो इसके नेक्स्ट वाला जो सेवन लेक्चर होगा वो इसके ऊपर होगा, ठीक है। तो जो जनरली वैसे भी अपने सिलेबस के अंदर रोज़ दो जगह पे दिया हुआ है, एक तो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के अंदर कल्टीवेशन है, एक उसकी कल्टीवेशन है aromatic crops के अंदर। aromatic crops जहाँ पे आप कह दो कि सुगंधित पौधे, क्योंकि इसमें से भी रोज़ ऑयल निकाला जाता है, परफ्यूम निकाला जाता है, तो इसको एरोमेटिक क्रॉप भी काउंट किया जाता है और बहुत ही अच्छे एरोमेटिक फ्लावर्स होते हैं इसके, और मेडिसिनल प्रॉपर्टी भी रखता है, ठीक है। और एक और बात कहना चाहूँगा कि कई बार क्या होता है कि बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं मेरे जो लेक्चर पूरा नहीं देखते, लेक्चर देखते ही नहीं हैं, वो सोचते हैं चलो लेक्चर यूट्यूब पे पड़ा हुआ है, जब भी एग्ज़ाम होंगे हम अपने उसको पूरा देख लेंगे और तैयारी हो जाएगी। ऐसा नहीं होता। अगर आप उस समय आपके पास इतना टाइम ही नहीं होगा कि आप उस लेक्चर को पूरा देख पाओ, ठीक है, क्योंकि आपके जो एग्रीकल्चर के एग्ज़ाम होते हैं उसमें एक दिन को छोड़ के एक दिन एग्ज़ाम होता है, तो आपके पास ओनली एक दिन का पूरे का समय होगा जिसमें आप पूरे वीडियो नहीं देख सकते। लेक्चर कम से कम तीस के आसपास लेक्चर होते हैं एक सब्जेक्ट के अंदर, तो तीस लेक्चर के आप वीडियो कैसे एक दिन में देख पाओगे? आप तैयारी करोगे उस समय जब मेरे लेक्चर देख रहे होगे। तो बहुत सी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि आप वैसे तो पढ़ के भी तैयार कर लोगे कि भाई मैंने पढ़ लिया और ठीक है मेरे याद हो गया, पर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो समझने वाली होती हैं फसल के अंदर। बहुत सी चीज़ें कॉमन होती हैं, सॉइल क्लाइमेट आपने सब में पढ़ा हुआ है, हार्वेस्टिंग कैसे करते हैं, पर हार्वेस्टिंग की हर फसल की अपनी अपनी मैच्योरिटी इंडाइसेस कह लो, एक तरीके से परिपक्वता सूचकांक की तरह कह लो, जहाँ जैसे फ्लावर क्रॉप है तो उसके भी अलग अलग स्टेज के ऊपर उनको तोड़ा जाता है।
तो वो अलग-अलग होती है। जहाँ बहुत सी कल्चर प्रैक्टिसेस है जो हर फसल की अपने आप में अलग होती है दूसरी फसल से, जो कि कभी-कभी आपको छोटे क्वेश्चनों के अंदर जो एक नंबर वा-, दो नंबर वाली डेफिनेशन रहती है उनके अंदर पूछे जाते हैं, फिर आप सोचते हो ये पता नहीं इसका मतलब क्या था। वो चीज़ें इन टॉपिक के अंदर अपने कवर करता हूँ मैं। वो वैसे तो नॉर्मल कल्टीवेशन होती है जैसे आप आम पढ़ते हो, तो इसलिए लेक्चर को पूरा देखा करो। तो स्टार्ट करते हैं अपने इस टॉपिक को, Rose Cultivation. Botanical name Rosa species, ठीक है, family Rosaceae, chromosome number two and fourteen. जो क्रोमोसोम नंबर होते हैं गुणसूत्र संख्या वो चौदह होते हैं इसके diploid chromosome number. Soil can be grown in all types of soil with proper drainage, but medium loam soil that have sufficient organic matter are considered good for cultivation. जो, अ, मिट्टी है गुलाब के लिए, वैसे तो इसको हर प्रकार की मिट्टी में कल्टीवेट सॉरी उगाया जा सकता है, ठीक है। उगाने का मतलब आप कहीं भी इसको उगा सकते हो गुलाब को, अगर गार्डन पर्पज से उगा रहे हो तो। पर अगर यहाँ पे कमर्शियल कल्टीवेशन करनी है, वहाँ पे ज़्यादातर जो मीडियम लोम सोयल है, मध्यम, अ, दोमट मिट्टी है, वो इसकी खेती के लिए उत्तम रहती है, जिसमें अच्छा ऑर्गेनिक मैटर हो, ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर कार्बनिक पदार्थ अच्छी मात्रा में हो। The pH of the soil is good from six to seven point five. जो पीएच है मिट्टी का, यानी कि जो पीएच होना चाहिए मिट्टी का वो न्यूट्रल होना चाहिए, लगभग छः से साढ़े सात के बीच में होना चाहिए। It can also tolerate mild acidity, और कुछ हद तक ये जो मध्यम सी कह लो या हल्की सी ये एसिडिटी को मिट्टी को भी सहन कर सकती है, यानी कि फाइव पॉइंट फाइव से लेके सिक्स पॉइंट फाइव की जो एसिडिटी होती है उसको भी ये सहन कर लेती है। अगर एरेशन अच्छा है तो मिट्टी के अंदर मिट्टी पोरस है तो कहने का मतलब, ठीक है, उसमें एरेशन अच्छा है तो उसको भी सहन कर लेती है हल्की सी एसिडिटी को। A high water table is not appropriate. Water table समझते हो, जल स्तर, जो ज़मीन का जल स्तर होता है, यानी कहने का मतलब है कि मिट्टी गहरी होनी चाहिए, उसका वाटर टेबल हाई नहीं होना चाहिए, नहीं तो अच्छा नहीं होता इसकी कल्टीवेशन के लिए, ठीक है। Climate, the most important factor are light, temperature, humidity, carbon dioxide, air circulation etcetera. जो मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्टर्स होते हैं क्लाइमेट के कारक होते हैं, जैसे लाइट है, प्रकाश, जिसको इंटेंसिटी भी और ड्यूरेशन भी दोनों, ठीक है, दोनों ही गुलाब की कल्टीवेशन को प्रभावित करती हैं। टेम्परेचर है, तापमान, ठीक है, ह्यूमिडिटी है, आर्द्रता, नमी जो वातावरण में होती है। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड, का जो अनुपात है, ठीक है, वो एयर सर्कुलेशन जो वेंटिलेशन है, ठीक है, जो एयर कार्बन डाइऑक्साइड और वेंटिलेशन कह लो या एयर सर्कुलेशन है, ये ज़्यादातर जब अपने गुलाब को प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन या ग्रीन हाउस के अंदर कल्टीवेट कर रहे होते हैं उस समय ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है ये चीज़ें। पर अगर अपने नॉर्मल ओपन में कर रहे हैं, अपने आज जो टॉपिक चल रहा है ये ओपन कंडीशन के अंदर है, तो वहाँ पे इनकी ज़्यादा कोई महत्व नहीं है इन चीज़ों का। तो लाइट, टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर है कल्टीवेशन के लिए। In the northern plains rose flower are best during winter. जो उत्तरी मैदानी क्षेत्र होते हैं वहाँ पे जो गुलाब है अच्छे फूल देता है सर्दियों के अंदर। While in the temperate mountain mountainous region of the Himalayas are the best flower are produce in summer. जो टेम्परेट कह लो या शीतोष्ण क्षेत्र वाले पहाड़ी, हिमालय के पहाड़ी क्षेत्र हैं, वहाँ पे ज़्यादातर गुलाब गर्मियों के अंदर अच्छे फूल देता है, क्योंकि उस समय वहाँ का टेम्परेचर सूटेबल होता है। बहुत ज़्यादा गर्मी तो वैसे भी नहीं पड़ती हिमालय क्षेत्र के अंदर, तो वहाँ का तापमान उस समय ज़्यादा ठीक रहता है। उससे पहले वो बहुत ज़्यादा ठंडा होता है कह लो, जहाँ उसमें बर्फ़ जमी हुई रहती है कई जगहों पे, तो तो उस समय ठीक नहीं रहता। गर्मियों के अंदर मौसम ठीक रहता है वहाँ पे। We can produce good quality roses throughout the year in Pune, Bangalore and other such mild climatic areas. इसके अलावा अपने वो अच्छी क्वालिटी के फूल साल भर प्रोड्यूस कर सकते हैं जो साउथ इंडिया ऐसे क्लाइमेट के अंदर, जहाँ पे जैसे पुणे आ जाता है, बेंगलोर वाली कंडीशन है, वहाँ पे साल भर फ्लावरिंग होती रहती है गुलाब के अंदर, अच्छे फूल प्राप्त किए जा सकते हैं, उगाए जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ का क्लाइमेट माइल्ड सा रहता है, बहुत ज़्यादा हाई ये कह लो कि ना तो ठंडा होता है वहाँ का क्लाइमेट, ना बहुत ज़्यादा गर्म रहता है, ठीक। उसके बाद है जो मेन फैक्टर्स जो इसके कारक हैं, जैसे लाइट है, तो लाइट कितनी होनी चाहिए, वो है rose like strong sunlight for the whole day. If sunlight is not possible for the whole day then if it should be sunk for the whole day except in the morning. ये कहने का मतलब है कि स्ट्रॉन्ग सनलाइट पूरे दिन रोज़ को चाहिए, बहुत ही मतलब तेज़ धूप सहन करता है पौधे को, पूरी धूप मिलनी चाहिए। परंतु अगर ऐसा नहीं संभव कि पूरा दिन उसको धूप नहीं मिल सकती, तो कम से कम जो नून से पहले का समय होता है, ठीक है, आफ्टरनून नून से पहले का यानी कि सुबह का टाइम होता है, उसमें अगर छाया रहती है कोई बात नहीं, पर उसके बाद की धूप पौधे को पूरी मिलनी चाहिए।
ठीक है, शाम तक धूप रहनी चाहिए उसके ऊपर, दोपहर से शाम तक। और पहले पैर वाली जो धूप रहती है वो जो सुबह की होती है वो ज़रूरी नहीं है। Six hours of sunshine is ideal for better flowering. Six hours मतलब कह लो छः घंटे की जो सनशाइन होती है वो इसके लिए आइडियल होती है, अच्छी फ्लावरिंग के लिए, अच्छे पुष्पन के लिए छः घंटे लाइट रोज़ को मिलनी चाहिए कम से कम। For roses light intensity of six thousand to eight thousand feet candles और six to eight K is good. तो जो रोज़ है, गुलाब है, इसके लिए जो लाइट की इंटेंसिटी है वो छः हज़ार से आठ हज़ार फुट कैंडल होनी चाहिए, मतलब इतनी इंटेंसिटी होनी चाहिए लाइट की, ठीक है, जहाँ कह लो कि छः से आठ हज़ार के गुड होती है। Temperature, higher temperature during the night time period compare to the day time period will lengthen the internodes. जो तापमान है, अगर रात का तापमान ज़्यादा रहता है दिन के तापमान की तुलना में, तो जो इंटरनोड्स होती है, दो नोड्स के बीच की लंबाई कह लो इंटरनोड, ठीक है, वो स्ट्रेच हो जाती है, या कह लो कि वो बढ़ जाती है, उनकी लंबाई बढ़ जाती है, इंटरनोड्स लंबी हो जाती हैं, ठीक है, दो नोड्स के बीच की। In mild temperature is very important for its cultivation at around 15.5 degree Celsius. For this reason we get a good crop in winter. जो रोज़ है इसके लिए वैसे कल्टीवेशन के लिए माइल्ड क्लाइमेट होना ज़रूरी है, मध्यम सा तापमान रहना चाहिए, लगभग 15 डिग्री सेल्सियस जब पंद्रह पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान ठीक रहता है। इसीलिए ज़्यादातर जो सर्दी के अंदर पुष्प अच्छे लगती हैं गुलाब के अंदर, यानी कि अच्छी फसल आती है। However the temperature range of 15 to 27 degree Celsius remain fine. फिर भी इसके लिए जो गुलाब के लिए जो 15 से 27 डिग्री का तापमान है, रेंज है, इसके अंदर तापमान अच्छा रहता है, फाइन रहता है। 25 to 30 degree Celsius on sunny days, मतलब जो जो सूर्य वाले दिन होते हैं जब बादल नहीं होते तब 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के तापमान दिन का होना चाहिए। Whereas where on a cloudy days it should be 18 to 20 degree Celsius. वहाँ जहाँ पे वहाँ पे अगर बादल हैं तो तापमान लगभग 18 से 20 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहना चाहिए, ठीक है। पर एक एवरेज टेम्परेचर है जो 15 से 27 डिग्री है गुलाब के लिए, और अच्छा 15.5 डिग्री अच्छा रहता है। Humidity, humidity play an important role in the incidence of pest and diseases affecting growth and flowering. Humidity जो एक वैसे तो इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है कि उसके ऊपर बीमारियां जहाँ इंसेक्ट लगेंगे तो जो कि फ्लावरिंग को और पौधे की वृद्धि को प्रभावित करेंगे, तो उन पे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट इफेक्ट पड़ता है। इसके अलावा पौधे की ग्रोथ के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। Approximately sixty percent relative humidity is most ideal for rose production. और लगभग लगभग साठ प्रतिशत जो अपेक्षित आर्द्रता होती है गुलाब की खेती के लिए बेस्ट रहती है, उत्तम रहती है भाई, इतनी होनी चाहिए, लगभग साठ के आसपास रिलेटिव ह्यूमिडिटी नमी होनी चाहिए वातावरण के अंदर। अगर वैसे तो बहुत सी बीमारियां हैं जैसे पाउडरी मिल्ड्यू है, वो भी हाई ह्यूमिडिटी पे ज़्यादा अटैक करती है प्लांट के ऊपर, तो रिलेटिव जो ह्यूमिडिटी होती है काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ग्रोथ के अंदर पौधे की। इसके अलावा कल्टीवार्स, कल्टीवार्स यानी कि किस्में या varieties. There are currently more than twenty thousand varieties of rose roses which vary differently in size, shape, colour, aroma and floral habit. अभी तक जो है कितनी भी है कि उसमें से लगभग बीस हज़ार से भी ज़्यादा रोज़ की किस्में हैं, बीस हज़ार से भी बहुत ज़्यादा पूरे विश्व में उगाई जाती हैं, जो कि आकार में, फूलों के रंग के अंदर, उसकी खुशबू के लिए और फ्लोरल जो आदत होती है उनकी पुष्पन की, किसी का गुच्छे में लगना है, कोई डबल टाइप है, कोई सिंगल टाइप है, कोई ओपन सेंटर्ड है, तो उनके अंदर डिफरेंस के अंदर बहुत सी वैरायटियाँ हैं, मतलब लगभग बीस हज़ार वैरायटियाँ जो अलग अलग हैं इन चीज़ों के अंदर, ठीक है। Selection of rose cultivar, selection मतलब उनका चुनाव करना किस्मों का कि अपने को कौन सी किस्म को उगाना है। Depends on the purpose of growing, जो किस्मों का चुनाव किया जाता है वो डिपेंड करता है कि आपने किस पर्पज़ से, उस किस उद्देश्य से आ, उसको अपने को उगाना है गुलाब को। उद्देश्य अपने कई हो सकते हैं, हो सकता है कि गार्डन डिस्प्ले के लिए मैं उगा रहा हूँ, हो सकता है लूज फ्लावर के लिए मुझे कल्टीवेशन करनी है इसलिए उगा रहा हूँ, हो सकता है कि मैं कट फ्लावर की कल्टीवेशन के लिए वैरायटी का चुनाव कर रहा हूँ, हो सकता है कि एग्जीबिशन पर्पज़ हो मेरा, तो उनके लिए भी अलग अलग करैक्टर होने चाहिए उस किस्म के अंदर। जैसे गार्डन डिस्प्ले और लूज फ्लावर के लिए फॉर्म जो उसकी रहती है, या फिर साइज़ फ्लावर का, शेप कैसी, आकार कैसा है, कलर कैसा है, रंग कैसा है, यानी कि उसमें फ्रेगरेंस है या नहीं, have to be taken into consideration, मतलब फ्रेगरेंस कैसी है, या ये सारी चीज़ें उस समय गार्डन जो डिस्प्ले या फिर ये कह लो कि लूज फ्लावर के लिए ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। जैसे गार्डन डिस्प्ले का मतलब है बगीचे में लगानी है आपको, तो आप सेलेक्ट करोगे ऐसा पौधा कि उसमें ऐसे कलर आए, इस कलर के फूल आए और ऐसी शेप के हों, इतने इतने बड़े फूल लगे, ठीक है। और वैसे ही अगर लूज़ फ्लावर के लिए, तो लूज़ फ्लावर के लिए भी कुछ स्पेशल किस्में होती हैं। जैसे मुझे लूज़ फ्लावर का मैंने यूज़ क्या करना है, मुझे गार्लैंड्स बनानी है, मालाएँ बनानी है, तो इसके लिए मुझे अलग किस्म यूज़ करनी पड़ेगी। अगर मेरा पर्पज़ रोज़ ऑयल निकालने के लिए, तो मुझे फ्रेगरेंट किस्मों का चुनाव करना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब मेरा पर्पज़ अलग अलग हो सकता है।
दो किस्में मुझे अलग अलग चुननी पड़ेंगी। कट फ्लावर के लिए, कट फ्लावर के लिए क्या करेक्टर होना चाहिए? Borne singly on a long straight stalk, मतलब एक सीधे तने के ऊपर एक अकेला पुष्प लगे, बड़ा पुष्प लगे। तो ऐसी किस्में जो भी पैदा करती हैं उनका चुनाव किया जाता है कट फ्लावर के लिए। इसके अलावा एग्जीबिशन पर्पस, एग्जीबिशन होता है प्रदर्शनियाँ लगती हैं, बहुत बड़े बड़े मेले होते हैं, वहाँ पे लोग लेके जाते हैं कि मेरे ये गुलाब की किस्म इतने अच्छे फ्लावर हैं, इसकी ये क्वालिटी है, ठीक है, उनको प्राइज़ मिलता है। एग्जीबिशन पर्पज़ से बहुत सी वैसे गुलाब के एग्जीबिशन होते हैं, बहुत से अलग अलग फूलों की भी एग्जीबिशंस होती हैं, क्राइसेंथेमम की, ट्यूलिप की, बहुत से फूलों की होती है। तो एग्जीबिशन पर्पज़ के लिए भी उसके जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो स्पेसिफिक होनी चाहिए, मतलब उसमें जो वैरायटी उगाई है उसके स्पेशल गुण होने चाहिए और क्वालिटी वाइज भी वो फूल अच्छा होना चाहिए, ठीक है, तो ही एग्जीबिशन के लिए वो उससे ऐसी किस्म को उगाया जाता है। इसके बाद है किस्में, तो अलग अलग जो किस्में हैं, जैसे हाइब्रिड टी रोजेज़ की जो किस्में हैं उनमें Aruna, valley of Punjab, Heer, Nazar Nazar, Rukhsar, dark boy, Anurag, Delhi apricot, Delhi sunshine, Chitawan, नज Nazneen, pale hands, white nun, Purnima, Raja Surendra Singh of Nalagarh, एक ही किस्म है, ठीक है, doctor B P Paul, Jawahar, Kanakanji, Mridula, Mrinalini, Raktagandha, ये कुछ इंपॉर्टेंट हाइब्रिड किस्में हैं। इसके अलावा hybrid roses developed by nursery mans, hybrid कुछ किस्में हाइब्रिड रोज़ की, टी रोज़ की नर्सरी मैन जो लोकल नर्सरी वाले थे उनने भी डेवलप की हैं, जैसे श्री निवासा, सुगंधा, राजा रा, राम मोहन राय, डॉक्टर राधा कृष्णन, ये किस्में इसकी नर्सरी मैन्स के डेवलप की हुई हैं। इसके अलावा कलर के हिसाब से भी किस्मों को क्लासीफाइड किया जा सकता है, जैसे वाइट कलर वाली, जैसे grand Mughal, June bright, doctor Homi Bhabha, Mount Shasta, Tushar, Virgo, ये किस्में हैं जो वाइट कलर की हैं। इसके अलावा येलो कलर जो पीले रंग की होती हैं, गंगा, गोलकोंडा, गोल्डन, गोल्डन ज्ञंत, सॉरी, ठीक है, गोल्डन ज्ञंत, इसके अलावा लंडोरा आदि किस्में येलो कलर वाली हैं। इसके अलावा पिंक कलर के अंदर Confidence, Eiffel Tower, First Prize, La France, Maria, South Sea etcetera, मतलब जो पिंक कलर की किस्में हैं वो ये थी। उसके अलावा रेड कलर के अंदर जो लाल रंग की किस्में हैं उसमें है Avon, Bhim, Christian Dior, Crimson Glory, Kalima, Minister Lincoln, Papa Milland, ये कुछ किस्में हैं जो रेड कलर के फूल प्रोड्यूस करती हैं हाइब्रिड टी रोज़ की।
नेक्स्ट है फ्लोरीबुंडाज की किस्में, फ्लोरीबुंडाज, ठीक है, नेक्स्ट ग्रुप है। तो इसका अगर ये तुम्हें समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या है हाइब्रिड क्या फ्लोरीबुंडा, ये मेरे पिछला जो लेक्चर था मैंने बताया कि क्लासिफिकेशन उसके अंदर है, क्लासिफिकेशन उस लेक्चर में से देख लेना, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। कई बार पूछा जाता है कि क्लासिफिकेशन लिखो रोज़ का, चार नंबर के अंदर पूछ लेते हैं, तो पढ़ लेना उन चीज़ों को। इसके अलावा इसमें फ्लोरीबुंडा के अंदर Apsara, Aziz, Ahalya, Chamba princess, Delhi brightness, Banjaran, Banjaran काफ़ी इंपॉर्टेंट किस्म है, Delhi pink, powder puff, Deepika, Kalpana, Navneet, Chandrama, Panchu, temple flame, Prema, Mohini, Nilambari, Rupali, Sadabahar, Shabnam, Sindoor, Suchitra and Surodaya. ये किस्में हैं फ्लोरीबंडा की जो इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा कुछ किस्में कलर वाइज भी हैं, जैसे वाइट कलर के अंदर जो इसके सफ़ेद फूल आते हैं, जिसमें हिमांगिनी, आइसबर्ग, मून रैकर, सारागोटा, ये वाइट कलर की हैं। इसके अलावा पिंक में dearest, Delhi princess, Els Pausen, junior miss, queen Elizabeth, queen Elizabeth भी काफ़ी इंपॉर्टेंट किस्म है, सतांजा, टिक्की एक्सेट्रा, ठीक है, पिंक कलर में। येलो के अंदर ऑल गोल्ड, फुविटिव, ऑर्थरबेल एक्सेट्रा है, ये येलो कलर की पीले रंग वाली। उसके अलावा ऑरेंज के अंदर एनेमेरी, celestial star, orange sensation, Shola, Spartan, Jambra, ये किस्में हैं ऑरेंज कलर की। रेड के अंदर एलियन, देवदासी, मरलीना, वैलेंटाइन, जीजी, ये किस्में हैं रेड कलर की फ्लोरीबुंडा के अंदर। अब है तीसरा कैटेगरी या तीसरी क्लास जो पोलियन था, इसके अंदर किस्में आ जाती हैं प्रीति, कैथरीना जेमेट जो वाइट कलर की है, बेबी फॉरक्स लेवेंडर कलर की है, चाइना डॉल पिंक, इसके अलावा चतिलोन rose pink, orange triumph orange colour की है, बॉर्डर किंग रेड कलर की है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है मिनिएचर ग्रुप। मिनिएचर की जो इम्पोर्टेंट है Pushkala, Josephine, Wheatcroft yellow colour की है, लिटिल फ्लर्ट ये वाइट ब्रेड है, इसके अलावा सिंड्रेला वाइट कलर की है, ड्वार्फ किंग रेड कलर की, इसके अलावा मिमी पिंक कलर की है। क्लाइंबिंग रोज़ के अंदर लता वाले गुलाब रहते हैं उनकी, Eiffel tower, snow girl, snow girl जिसको पिंक कलर की है, ठीक है, दिल्ली वाइट पर्ल, इसके अलावा crimson glory dark red colour की है, मिरेचल नेल लेमन कलर की है, गोल्डन शॉवर येलो कलर की है, अमेरिकन पिलर पिंक ब्लैंड के अंदर आ जाती है।
फिर है म्यूटेंट वैरायटीज़। म्यूटेंट समझते हो उत्परिवर्तन से तैयार, ठीक है। तो at I R I three cultivars were developed through induce induce mutation. Induce mutation से या परिवर्तन से तीन किस्में I R I के अंदर डेवलप की गई हैं। एक तो Abhisarika from Kiss of Fire, Kiss of Fire में म्यूटेशन इंड्यूस करके अभिसारिका किस्म को तैयार किया गया, मतलब अभिसारिका एक म्यूटेंट किस्म है। इसके अलावा Pusa Christina from Christian Dior से तैयार की गई है, मतलब क्रिस्टियन डायर पेरेंट है, उसमें से पूसा क्रिस्टीना तैयार की गई है। इसमें मदहोश फ्रॉम गुलजार, गुलजार को गुलजार से म्यूटेशन पैदा करके मदहोश किस्म तैयार की गई। Propagation of रोजेज, रोज़ की जो प्रोपोगेशन है, ठीक है, ये कह लो कि दो तरीक़ों से जनरली प्रोपोगेट किया जाता है। एक तो वेजिटेटिव सीड से, दूसरा वेजिटेटिव, मतलब बीज से पैदा करना और लैंगिक विधियों से पौधों को तैयार करना। जो सीड वाला मेथड है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, कॉम्प्लिकेटेड भी है और बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता, ठीक है। पर जो बीज होते हैं गुलाब के, इनको वैसे उगाया कैसे जाता है, अपने वैसे ही नॉर्मली देख लेते हैं। जो इसका हिप्स होते हैं यानी कि फ्रूट होते हैं, उनको दो तीन दिन जो पहले तोड़ लिया जाता है, फिर पकने के बाद तोड़ लिया जाता है, फिर उसको सुखाया जाता है दो तीन दिन, फिर उनको काट कर उनमें से बीज निकाल लेते हैं। बीज निकालने के बाद एक प्रोसेस होती है स्केरिफिकेशन की, ठीक है। स्केरिफिकेशन वाली जो डोरमेंसी तोड़ने के लिए यूज़ की जाती है, क्योंकि इसके बीज बहुत ज़्यादा हार्ड होते हैं और डोरमेंसी रखते हैं, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं, उन बीजों में से बीजों को निकाल लिया, बीजों को उसके बाद कंसनट्रेटेड H two S O four, ठीक है, जो concentrated H two S O four के सोल्यूशन के अंदर लगभग लगभग आधा घंटा तक इमर्स करके रखा जाता है, भिगो के उन बीजों को रखते हैं। फिर उसके बाद उन बीजों को निकाल के लगभग दो से तीन घंटे तक बहते हुए पानी से धोया जाता है, पानी में धोया जाता है उनको। फिर उनके बाद ये स्केरिफिकेशन की प्रोसेस ख़त्म हो जाती है, फिर उनको स्ट्रेटिफिकेशन किया जाता है। स्ट्रेटिफिकेशन के अंदर इनको एक टेम्परेचर के अंदर रखा जाता है। टेम्परेचर के लिए क्या करते हैं, बीजों को सैंड के साथ, फाइन सैंड के साथ, बालू के साथ मिक्स कर लिया जाता है और पॉलीथीन की थैलियों के अंदर उस मिक्सर को भर दिया जाता है और ऊपर से जो मुंह होता है जहाँ उसका बंद कर दिया जाता है, एयर टाइट कर दिया जाता है उन थैलियों को, और रेफ्रिजरेटर के अंदर लगभग दो से तीन तीन महीने तक उनको स्टोर कर दिया जाता है, ठीक है। और उसके बाद इन बीजों को बोया जाता है। तीन महीने बाद इन बीजों को जो क्यारी तैयार होती है उसमें अंदर बोया जाता है। लगभग पाँच सेंटीमीटर की दूरी पे इनको बोते हैं। फिर उनमें से लगभग लगभग जो एक महीने के अंदर ज़्यादातर सीड तो जर्मिनेट हो जाते हैं, पर इसको हमेशा नम रखा जाता है जो क्यारी होती है आपकी, और उसमें से जो भी सीडलिंग तैयार हो जाती है उसको निकाल लिया जाता है और नर्सरी में शिफ्ट करते जाते हैं। पर कम से कम इसमें जो जर्मिनेशन की प्रोसेस है बीज की, वो एक महीने से लेके छः महीने तक कंटिन्यू चलती रहती है। कुछ बीज छः महीने तक जर्मिनेट होते हैं क्योंकि उनमें अभी तक डोरमेंसी पड़ी हुई रहती है, वो डोरमेंसी टूटी नहीं होती, ठीक है। तो टाइम इतना भी ले लेते हैं। फिर अपने चलते हैं अब वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के अंदर। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन जैसा मैंने बताया था कि जो रोज़ है, गुलाब है, इसको कमर्शियली प्रोपोगेट बडिंग से किया जाता है। अगर कोई क्वेश्चन ऐसा आए ना कि भाई किससे प्रोपोगेट होता है गुलाब, गुलाब कमर्शियली बडिंग से ही प्रोपोगेट होता है, क्योंकि इसकी ज़्यादातर जो संकर किस्में हैं वो बडिंग से परिवर्तित होती हैं, जहाँ पे भी अपने कल्टीवेशन करनी होती है जिस गुलाब की। वैसे दूसरा मेथड इसका कटिंग भी है, कटिंग से भी बहुत सी किस्मों को तैयार किया जाता है। फर्स्ट इसमें मेथड है cutting. Climbers, ramblers, polyanthus and miniature roses can be easily propagated by cutting. Cutting के अंदर ज़्यादातर ये कह लो कि जो क्लाइंबिंग रोज़ होते हैं, लता वाले गुलाब होते हैं, रैम्बलर्स कह लो, ठीक है, बेलों वाले, उन सबको, और पोलियंथास और मिनिएचर गुलाब होते हैं, इनको ज़्यादातर कटिंग से आसानी से प्रवर्धित किया जा सकता है। कटिंग कटिंग से ही इनको ज़्यादातर प्रवर्धित करते हैं, ठीक है। इसमें भी दो होते हैं आगे कटिंग के टाइप, एक तो स्टेम कटिंग होता है, रूट रूट कटिंग होता है। स्टेम कटिंग के अंदर the easiest and less least expensive way, मतलब सबसे आसान और सबसे कम खर्चीला मेथड है ये जो स्टेम कटिंग है। The branch should be cut just below the node, जो शाखा होती है उसको, जो कली होती है उसके बिल्कुल नीचे से काट लिया जाता है और नीचे वाली पत्तियों को रिमूव कर दिया जाता है, and remove the lower leaves, ठीक है, जो पत्तियां होती हैं नीचे वाली उनको रिमूव कर दिया जाता है, हटा दिया जाता है, तो आपकी कलम तैयार हो जाती है। पत्तियों को हटाने का कारण क्या होता है कि पौधे की जो आपकी कलम है उसमें से कम से कम पानी का लॉस हो, तो उसके लिए उसमें से ज़्यादातर पत्तियों को हटा देते हैं। There should be at least two bud on the cutting for rooting, और उस कलम के ऊपर कम से कम दो कलियां होनी चाहिए रूटिंग के समय, ठीक है। उसके ऊपर दो कलियां मतलब कम से कम होनी चाहिए जब अपने उसको कलम को लगाते हैं। ऐसे नहीं कि कलम की जो उसमें एक भी कली ना हो और अपने दो इंटरनोड के बीच वाली लंबाई को काट के लगा दें ज़मीन के अंदर, ऐसा नहीं, उसमें कम से कम दो इससे ज़्यादा कलियां होनी चाहिए।
इसके अलावा रूट कटिंग, कुछ स्पीसीज हैं जैसे some species such as Rosa blanda, Rosa nitida, Rosa virginiana can be propagated by root cutting. मतलब कुछ स्पीसीज हैं जिनको रूट कटिंग से भी तैयार किया जाता है। रूट कटिंग जड़ की भी कलम तैयार की जाती है, उनको जैसे कलम स्टेम की करते हैं सेम वैसे ही कलम तैयार करके रूट की जड़ों को काट के उनको रोपित किया जाता है। The root cutting is more resistant to frost than the stem cutting. जो रूट कटिंग होती है वो पाला को, पाले को ज़्यादा सहन कर सकती है स्टेम जो कलम होती है, तना व कलम होती है उसकी तुलना में, ठीक है, हार्ड ही होती है कहने का मतलब। But the root cutting have less growth and flowering, जबकि जो रूट कटिंग होती है वो कम वृद्धि करती है और कम फ्लोवरिंग देती है, इसलिए इनको ज़्यादातर प्रेफरेंस नहीं दी जाती रूट कटिंग को। The growing point should always be at the top, और जो ग्रोविंग पॉइंट होता है जहाँ से वो फुटान लेता है, ये कह लो जहाँ जिस साइड उसकी मेन होती है, जिस साइड से वो पौधे के साथ जुड़ा हुई रहती है जड़, उस साइड को हमेशा ऊपर की साइड रखा जाता है कलम लगाते समय, ठीक है। लेयरिंग नेक्स्ट इसमें जो वेजिटेटिव के अंदर आ जाती है लेयरिंग, बहुत ही कम यूज़ होती है पर गुलाब के अंदर की जाती है। इसमें भी एयर लेयरिंग ज़्यादातर यूज़ होती है। Air layering this involves removing the bark approximately 2.5 centimetre long in the form of a ring and apply the rooting hormone IBA, naphthalic acetic acid at the rate 10 ppm and cover covering it with rooting media. तो एयर लेयरिंग होती है जिसको अपने गुट्टी बोल देते हैं, मार्कोटेज बोल देते हैं, ठीक है। उसमें करते क्या हैं, एक ढाई सेंटीमीटर छल्ले नुमा शाल को शाखा में से निकाल लिया जाता है, जैसे पिक्चर में दिखाई दे रहा है, ठीक है। शाल में को निकाल लेते हैं, उसके ऊपर ग्रोथ हार्मोन्स हैं जो रूटिंग प्रोड्यूस करते हैं, रूटिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं, जल्दी रूट आती हैं इसके कारण, जैसे इंडोल ब्यूटारिक एसिड है, नेप्थलिक एसिटिक एसिड है, इसकी 10 ppm का सोल्यूशन उस कटे हुए बाग पे जहाँ रिंग निकाली है वहाँ पे लगाया जाता है और उसके बाद उसे स्फैग्नम मॉस ग्रास से कवर कर देते हैं। स्फैग्नम मॉस ग्रास, ठीक है, स्फैग्नम मॉस एक मीडिया की तरह यूज़ होता है। Use moist sphagnum moss around the ringed part and cover it with polythene film for quick rooting, ठीक है। इसके ऊपर एक जो नम स्फैग्नम मॉस है उसके चारों तरफ लपेट दिया जाता है, ऊपर से एक प्लास्टिक, सॉरी प्लास्टिक नहीं, एक पॉलीथीन की पतली सी शीट का टुकड़ा काट के उसके ऊपर दोनों साइड से बांध दिया जाता है, ऊपर और नीचे से। ट्रांसपेरेंट होना चाहिए जिससे कि अपने को पता चलता रहे कि जड़ें कब निकली हैं कब नहीं। और दूसरा ट्रांसपेरेंट का कारण ये भी रहता है कि ये अगर ब्लैक यूज़ करते हैं तो वो ज़्यादा हीट के कारण जड़ें जलने का खतरा रहता है, तो ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए जो आप उसके ऊपर शीट लगा रहे हो, ठीक है। तो उसके बाद जैसे ही आपका पौधा के अंदर जड़ें दिखाई देने लग जाएँ उस ट्रांसपेरेंट के अंदर से, तो आप नीचे से प्लांट से एक या दो कट लगा के उसको पौधे से, पैतृक पौधे से अलग कर लेते हैं और नर्सरी के अंदर रोपित कर देते हैं।
नेक्स्ट विधि है ग्राउंड लेयरिंग, ठीक है। लेयरिंग का ये एक टाइप है। ग्राउंड लेयरिंग के अंदर जिसको अपने सिंपल लेयरिंग कह देते हैं, सिंपल लेयरिंग की जाती है। सिंपल लेयरिंग के अंदर this is done by tilting the shoot to the ground and covering it with soil, but the terminal is left open. मतलब ये कह, कहने का कि जो शाखा होती है उसको झुका लिया जाता है, टिल्ट कर लिया जाता है ग्राउंड की तरफ और उसके ऊपर मिट्टी का एक ढेर लगा देते हैं, पर जो टर्मिनल पार्ट होता है या शीर्ष होता है उसको बाहर की तरफ रखा जाता है, मतलब बाहर निकाल दिया जाता है एक साइड से, बीच में उसके मिट्टी लगाई जाती है। कटिंग और notching should be done on the under side of the root. जो कटिंग या फिर उसके ऊपर एक कट लगा दिया जाता है या नोच कर दिया जाता है, ठीक है, नोचिंग कर दी जाती है। जो शाखा होती है, जो ज़मीन के अंदर जितना भाग रहता है वहाँ पे कट लगा दिया जाता है, जिससे कि वहाँ से जड़ें जल्दी निकलना स्टार्ट हो जाएं। It takes a month for the root to grow, और ये लगभग एक महीने का समय लेती है जड़ें निकालने के लिए। And 15 to 20 days after the root is form, जब 15 से 20 दिन बाद की उसकी जड़ें तैयार हो गई हैं, उसके 15 से 20 दिन बाद the branch is separated from the parent, जो ब्रांच होती है उसको पेरेंट से सेपरेट कर लिया जाता है, अलग कर लिया जाता है। नेक्स्ट है बडिंग, अपना तीसरा जो प्रोपोगेशन का मेथड है बडिंग, ठीक है। कटिंग हो गया, लेयरिंग हो गया, तीसरा budding. T budding, inverted T budding and slit और स्लिंट मेथड जिसको आई बडिंग कह देते हैं, मतलब सीधा कट लगाया और आई की तरह और उसमें शील्ड की जो कली होती है उसको डाल देते हैं। तो ये ज़्यादातर जो कमर्शियली यूज़ होते हैं वो मेथड हैं। वैसे शील्ड और T budding is use commercially, generally जो यूज़ किया जाता है वो शील्ड बडिंग या टी बडिंग ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, ठीक है। इसके अलावा जो दूसरे मेथड हैं जैसे इन्वर्टेड टी है, स्लिंट मेथड है, यूज़ किए जा सकते हैं पर कमर्शियल नहीं किए जाते। On the selected root stock the bud are inserted into a T shaped incision and then tied with a suitable polythene strip और पॉलीथीन शीट और tape, adhesive tape, binding rubber strip, ठीक है। तो करते क्या है, जो भी आपका सिलेक्टेड रूट स्टॉक है, कोई भी रूट स्टॉक आपने लिया है जिस पे आपको कोई हाइब्रिड किस्म की जो कली है उसको उसके ऊपर लगाना है, तो रूट स्टॉक नीचे वाला जिसको हिंदी में मूल वरंत कह देते हैं, तो जो कली है वो सायन, तो सायन जो सॉरी मूल वरंत है, मूल वरंत का चुनाव कर लिया, उसके ऊपर टी आकार का कट लगा लेते हैं, टी आकार में छाल को ढीला कर लिया जाता है, उसके अंदर जो शील्ड आकार की कली होती है उसको इंसर्ट कर दिया जाता है और ऊपर से पॉलीथीन की टेप से या पॉलीथीन की कोई पट्टी से या फिर कोई एडेसिव टेप है उससे या कोई बाइंडिंग रबर स्ट्रिप्स आते हैं उनसे उसको बांध देते हैं। और ध्यान रखा जाता है जो भी उसका आँख वाला भाग होता है, कली होती है जहाँ से दिखाई दे रही होती है, वो खुला रखा जाता है कि वहाँ से वो ग्रोथ कर सके।
Usually the budding should be done five to seven centimetre above the ground. जो बडिंग की जाती है जनरली वो आमतौर पर वो पाँच से सात सेंटीमीटर ऊंचाई पर, ज़मीन से ऊंचाई पर की जाती है उस रूट स्टॉक के ऊपर, ठीक है। Union of bud takes three to four weeks. Union मतलब कह लो कि जो ज्वाइंट है, मतलब बड कली जो मूल वृंत के साथ चिपकेगी वो तीन से चार हफ्तों के अंदर चिपक जाती है, ठीक है, इतना टाइम लेती है। The ideal temperature is ten to twenty five degree Celsius. जो बडिंग के लिए आइडियल टेम्परेचर है, जिस समय बडिंग करनी चाहिए दस डिग्री से पच्चीस डिग्री सेल्सियस के बीच में तापमान हो, उस समय ज़्यादातर बडिंग करनी चाहिए। उसके बाद है some of the common root stocks. Common root stock समझिएगा मूल वृंत जिनके ऊपर बडिंग की जाती है या ग्राफ्टिंग के ऑपरेशन किए जाते हैं। मूल वृंत कौन कौन से हैं जो यूज़ किए जाते हैं। जनरली मूल वृंत के भी काफ़ी करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, वो उस हिसाब से सिलेक्ट किए जाते हैं। एक तो जैसे कि कह लो कि वो हार्डी हो, पाला को सहन कर सके, उसमें कोई इंसेक्ट पेस्ट ना लगे, मतलब उसके कई करेक्टर होने चाहिए, वो लंबा, उसके तने लंबे स्टॉक वाले प्रोड्यूस कर सके। तो कुछ करेक्टरिस्टिक्स होते हैं रोज़ के लिए भी। तो जो इम्पोर्टेंट रूट स्टॉक यूज़ किए जाते हैं वो है रोज़ा, पहला तो रोज़ा बोर्बियाना, ठीक है, बोर्बियाना जिसको एडोल्ड रोज़ बोल देते हैं, popular in the northern plains of India, जो कि उत्तरी जो मैदानी क्षेत्र है वहाँ पे इंडिया के, वहाँ पे काफ़ी प्रचलित या पॉपुलर प्रसिद्ध है। They have straight and long stem, जो कि एक आ, सीधा और लंबा तना पैदा करता है, ठीक है, जिसके ऊपर लंबे तने बनते हैं। ज़्यादातर जो आपको कट रोज़ के लिए कल्टीवेट करना होता है उसके लिए ज़्यादातर यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा रोज़ा कैनिना, डॉग रोज़ जिसको बोलते हैं, पॉपुलरली यूज इन यूरोप, जो कि यूरोप के अंदर काफ़ी प्रसिद्ध है। वेरी हार्डी, बहुत ही हार्डी होता है, and and is an excellent root stock, और जो कि एक एक्सीलेंट रूट स्टॉक है, जनरली ज़्यादातर मतलब कह लो कि बहुत ही अच्छा रूट स्टॉक है। इसके अलावा Rosa indica variety odorata, tolerant to powdery mildew and other insects, resistant to extreme soil condition. जो तीसरा रूट स्टॉक है रोज़ा इंडिका वैरायटी ओडोराटा, ये पाउडरी मिल्ड्यू जो है बीमारी है इससे भी टॉलरेंट है और बहुत से इंसेक्ट से भी रेजिस्टेंट है। इसके अलावा जो सोयल की एक्सट्रीम कंडीशंस होती हैं, ये कह लो कि कई कई बार क्या होता है कि साल्ट ज़्यादा है ज़मीन के अंदर, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी ये सर्वाइव कर जाता है, तो काफ़ी अच्छा रूट स्टॉक है। इसके अलावा रोज़ा लाक्सा है, कॉमन इन यूरोप, जो यूरोप के अंदर कॉमनली यूज़ किया जाता है। इसके अलावा रोज़ा मनेथा, मनेथ है जो in Europe it is commonly used for dwarf roses, जो कि यूरोप के अंदर जो बौने गुलाब होते हैं उनके अंदर यूज़ किया जाता है, और रेजिस्टेंट टू वर्टिसिलियम विल्ट, और जो कि वर्टिसिलियम विल्ट से भी रेजिस्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा रोज़ा मल्टीफ्लोरा वैरायटी इक्रेमिस जो गुड फॉर आउटडोर रोजेस, जो कि जो बाहर वाले गुलाब ओपन में गुलाब लगाए जाते हैं उनके लिए अच्छा है। रेजिस्टेंट टू नेमेटोड, जो कि नेमेटोड जो प्रॉब्लम है उससे रेजिस्टेंट है, मतलब इसमें नेमेटोड वाली समस्या नहीं आती। इसके अलावा और भी बहुत से रूट स्टॉक हैं, जैसे रोज़ा चाइनेंसिस है, रोज़ा मोस्चाटा है, मतलब और भी बहुत से रूट स्टॉक है जिनको यूज़ किया जाता है, रुगोसा है, तो बहुत से और भी हैं। तो ये तो कुछ इंपॉर्टेंट थे। इसके अलावा layout and preparation of bed. अब तुम्हें थोड़ा सा अजीब सा लग रहा होगा कि वहाँ पे अपने पढ़ते हैं कि प्लांटिंग कैसे करते हैं दूसरी फसलों के अंदर, तो ये थोड़ा सा अलग है, क्योंकि लेआउट और प्रिपरेशन ऑफ बेड से मतलब है कि जो क्यारियाँ बनाई जाती हैं उनकी किस प्रकार से लेआउट की जाती है और किस प्रकार से वो तैयारी करते हैं उस क्यारी की। ज़्यादातर जो लेआउट शब्द यूज़ होता है वो गार्डन के संदर्भ में यूज़ होता है, जहाँ पे अपने एक बगीचे के अंदर किस प्रकार से क्यारी बनाएंगे, क्योंकि अपने इसका मेन मकसद अपना गुलाब का ये भी हो सकता है कि मैं उसको गार्डन डिस्प्ले के लिए लगा रहा हूँ, ठीक है, उगा रहा हूँ, तो वहाँ पे लेआउट शब्द यूज़ होगा उसके लिए। नहीं तो अपने खेत के अंदर तो क्या होता है कि पिट मेथड होगा या ट्रेंच मेथड होगा जिससे अपने उसकी प्लांटिंग करेंगे गुलाब की। तो लेआउट और प्रिपरेशन बेड किस प्रकार से करेंगे अब देखते हैं। The design of the rose garden plan and the bed should be simple and formal और इनफॉर्मल। जो रोज़ गार्डन का प्लान तैयार किया जाता है पहले, और इसमें बेड्स जो होती हैं वो बहुत ही साधारण, वो फॉर्मल भी हो सकती हैं यानी कि औपचारिक भी हो सकती हैं और अनौपचारिक भी हो सकती हैं। औपचारिक से मतलब जैसे कोई स्क्वायर शेप है, कोई रेक्टेंगुलर शेप की है, कोई वृत्ताकार है, ठीक है, सर्कल शेप की, ऐसी क्यारियाँ बनाई जा सकती हैं। या फिर इनफॉर्मल भी हो सकती है। इनफॉर्मल से मतलब है कि कोई उनकी शेप नहीं है, जैसा मन किया जगह के अनुसार अपनी क्यारी बना ली, ऐसी भी बनाई जा सकती हैं। Rose beds can be of different designs depending on the choice of the grower. जो रोज़ की क्यारियाँ होती हैं इनके जो डिज़ाइन होते हैं वो अलग-अलग हो सकते हैं, जैसा कि जो उगाने वाला व्यक्ति है उसकी जैसी भी चॉइस है उसके अनुसार। However rectangular beds are beneficial for maintenance, जबकि जो रेक्टेंगुलर कह लो जो आयताकार क्यारियाँ होती हैं वो ज़्यादा अच्छी रहती हैं मेंटेनेंस के व्यू से, मतलब उसमें जो कल्चर प्रैक्टिसेस हैं वो आसानी से की जा सकती हैं। The width of the bed should be such that weeding, hoeing, cutting of flowers etcetera can be done without stepping on either side of the bed. मतलब कहने का है कि जैसे कल्चर प्रैक्टिसेस होती हैं, गुलाब के अंदर कोई खरपतवार निकालना है, गुड़ाई करनी है, फूलों को तोड़ना है, ये सब काम बिना उस क्यारी के अंदर घुसे हुए किए जा सकें तो विड्थ क्यारी की इतनी ही रखी जाती है। The width should be 1.2 to 1.6 metre. जो विड्थ रखते हैं वो ये कह लो कि एक से डेढ़ मीटर लिख लो सीधा ही कि भाई एक से डेढ़ मीटर के आसपास रखी जाती है। And the length depending on the size of the garden, और जो लंबाई है क्यारी की वो गार्डन की जितनी लेंथ है उसके अनुसार, भाई गार्डन में कितनी लंबी क्यारी सुंदर लगेगी उसके हिसाब से, या फिर usually no more than six feet each, और छः मीटर से भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, फिर भी कम से कम छः मीटर से तो ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, फिर क्यारी अच्छी नहीं लगेगी। इसके अलावा प्रिपरेशन ऑफ रोज़ बेडेड, जो क्यारियाँ बनाई हैं उनकी प्रिपरेशन कैसे करते हैं, ये आपकी जो ओपन कंडीशन है वहाँ के लिए भी लागू होती है। वो तो अकेला जो लेआउट और बेड था वो तो था कि आप किसी बगीचे के अंदर कैसे करोगे, तो ये अब जो स्टार्ट हुआ है ये आप कैसे क्यारियाँ तैयार करोगे फील्ड के अंदर उसके ऊपर, और जो आपकी क्यारी उसके अंदर जो बनाई है आपने गार्डन के अंदर, उनके दोनों के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे क्यारियाँ तैयार करोगे। Soil should be rich, porous and well drained. जो मिट्टी है वो अच्छी, ये कह लो कि रिच होनी चाहिए, उसमें अच्छी मात्रा में ऑर्गेनिक मैटर, अच्छी मात्रा में न्यूट्रिएंट होने चाहिए। पोरस होनी चाहिए, मतलब ये कह लो कि उसमें से अच्छा एरेशन हो सके, पोरस होनी चाहिए थोड़ी, ठीक है। इसके अलावा वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, अच्छे जल निकास वाली होनी चाहिए, पानी भरा हुआ नहीं रहना चाहिए। इसके अलावा the initial preparation of rose bed should preferably be started during summer season so that the soil gets expose to sun, hot sun and air, and during the monsoon it get a chance to settle down before planting. The initial preparation जो क्यारी की, जो शुरुआती तैयारी होती है क्यारी की, वो गर्मी के अंदर स्टार्ट की जाती है, शुरू की जाती है, ठीक है, जिसमें मिट्टी को गर्म धूप के अंदर और हवा के अंदर रखा जाता है कि एक्सपोज किया जाता है, बाहर उसको हवा लगाई, धूप लगाई जाती है। उसके अलावा जब मानसून आता है उसके बाद, मतलब गर्मी के बाद, तो वो मानसून के कारण वो जम भी जाए, वो सेटल भी हो जाए क्यारी आपकी, ठीक है, मिट्टी, तो इस हिसाब से लगाई जाती है। इसके अलावा grasses any perennial weed should be removed along with their roots, knobs, rhizomes extra by deep digging. अगर आपके खेत के अंदर, जहाँ क्यारी के अंदर कोई कोई वीड है, पेरिनियल वीड है, जैसे कोई घास है, तो उसकी जड़ें हैं या उनके कोई राइजोम हैं, उनको निकाल देना चाहिए गहराई जुताई, गहरी खुदाई करके, ठीक है, गहरी खुदाई करके इन चीज़ों को बाहर निकाल देना चाहिए। इसके अलावा the soil should be pulverise, gravel, stone, bricks pieces and other frozen material removed and expose to the sun for at least a week. जो इसमें अलावा मिट्टी को अच्छी तरीके से पल्वराइज जुताई करनी चाहिए, उसमें कोई पत्थर हैं या उसमें कोई कंकड़ हैं या फिर कोई उसमें ब्रिक्स जो ईंटों के टुकड़े हैं या फिर कोई और ऐसा ही सामान है जो मिट्टी से रिलेटेड नहीं है, उसको निकाल देना चाहिए और मिट्टी को कम से कम एक हफ्ते के लिए धूप लगने के लिए छोड़ देने चाहिए मिट्टी को, ठीक है। Pits or trenches are to be made and basal dusting with malathion has to be done. The pit Trench should be filled with soil and F Y M mixture two अनुपात या टू रेशियो वन। जो पिट्स हैं, खड्डे हैं, जो आपकी आपने खाइयाँ बनाई हैं, वैसे जनरली जो प्लांटिंग की जाती है वो पिट्स और ट्रेंचेस के अंदर ही गुलाब के अंदर की जाती हैं। तो पिट्स का मतलब खड्डे खोद लिए जाते हैं दूरी दूरी पे, और ट्रेंचेस का मतलब एक लंबी नालियाँ बना ली जाती हैं, खाइयाँ बना ली जाती हैं, कहने का मतलब, ठीक है। तो बेसल जैसे वो बना ली जाती हैं उसके बाद उनके अंदर मेलाथियोन डाल देते हैं, मेलाथियोन का बेसल छिड़काव कर देते हैं खड्डों के अंदर, खाली खड्डों के अंदर, जिससे कि उसके अंदर कोई दीमक या फिर कोई ऐसे ही जो कीड़ा चींटियाँ होती हैं वो पैदा ना हो, ठीक है। टर्माइट की मेन दिक्कत रहती है गुलाब के अंदर, तो पहले ही मेलाथियोन डाल देते हैं उसके अंदर। फिर उसके बाद उस खड्डे को दो भाग मिट्टी और एक भाग गोबर की खाद का मिक्सचर बना के उन खड्डों को और ट्रेंच को भर देते हैं। In trench system, trenches is about 2.5 feet width and between trenches 2.2 to 3 feet with any conventional length with 1 to 1.5 feet depth. जो ट्रेंच सिस्टम के अंदर ट्रेंच बनाई जाती हैं, खाइयाँ बनाई जाती हैं, वो ढाई से फीट तो चौड़ी होनी चाहिए और एक खाई से दूसरी खाई के बीच में दो से तीन फीट का गैप होना चाहिए, बीच में दूरी होनी चाहिए कि भाई उस पर आसानी से चला जा सके। फिर नेक्स्ट दूसरा कि उसकी जो गहराई होती है वो एक से डेढ़ फीट की होनी चाहिए, मतलब एक से डेढ़ फीट गहरी होनी चाहिए वो नाली, ठीक है, जो नालियाँ बनाई जाती हैं। उसके अलावा प्लांटिंग, पिट सिस्टम के अंदर जो प्लांटिंग करते हैं, पिट सिस्टम में 45 क्यूबिक सेंटीमीटर साइज़ के जो पिट्स हैं, गड्ढे हैं, वो बनाए जाते हैं, जिसमें 45 सेंटीमीटर लंबे, 45 सेंटीमीटर चौड़े और 45 सेंटीमीटर गहरे खड्डे खोदे जाते हैं, ठीक है। एक सिंपल खड्डे खोद लेते हैं अलग अलग, जैसे सात साठ दूरी, साठ साठ सेंटीमीटर की दूरी रख के खड्डे खोद लेते हैं, जितनी भी दूरी स्पेसिंग रखी जाती है वो आगे वाले टैब है ही, ठीक है, अगले वाले स्लाइड में बताऊंगा। ट्रेंचिंग सिस्टम के अंदर क्या करते हैं, ट्रेंच के अंदर ट्रेंच बनाई जाती हैं, जैसे पहले भी मैंने इसमें बताया ही था अभी कि ट्रेंच का ये साइज़ रखा है तो इतनी दूरी रखी जाती है। वैसे ही six to seventy five centimetre wide जो ट्रेंच बनाई जाती हैं, लगभग दो से ढाई फीट चौड़ी खाइयाँ बनाते हैं, और thirty to forty five centimetre depth के अंदर, मतलब लगभग एक से डेढ़ फीट गहरी होनी चाहिए ये ट्रेंच जो खाइयाँ बनती हैं। और any length depending upon availability, और लंबाई आप कितनी भी रख सकते हो, जितनी भी आपके आपके पास जितना भी खेत उपलब्ध है उसके हिसाब से आप लंबाई रख सकते हो। Sixty to ninety centimetre two to three feet path between the trenches, लगभग साठ से नब्बे सेंटीमीटर, जहाँ कह लो कि दो से तीन फीट का एक खाई से दूसरी खाई के अंदर दूरी रखी जाती है, जहाँ कह लो कि एक रास्ता रखा जाता है बीच में, ठीक है।
फिर है स्पेसिंग। स्पेसिंग ये मान लो कि प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के अंदर जहाँ जो ग्रीन हाउस के अंदर उगाया जाता है उसकी अलग रखी जाती है, आउटडोर के अंदर जहाँ खुले में खेती करनी है उसके लिए अलग रखी जाती है। हाइब्रिड किस्मों की अलग होती है और उधर दूसरी किस्में जो जनरल सी रहती हैं उनकी अलग रखी जाती है। तो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन और आउटडोर कल्टीवेशन के अंदर हाइब्रिड किस्में हैं, जो हाइब्रिड किस्मों के अंदर सिक्सटी इंटू थर्टी सेंटीमीटर की जो स्पेसिंग रखी जाती है, मतलब सिक्सटी प्लांट टू प्लांट और सॉरी सिक्सटी रो टू रो और थर्टी प्लांट टू प्लांट जो दूरी रखी जाती है प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन या ग्रीन हाउस के अंदर, और seventy five into seventy five centimetre outdoor cultivation के अंदर जहाँ खुले में अपने प्लांट लगाने वहाँ पे। और दूसरी जो किस्में हैं अगर प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन के अंदर यानी ग्रीन हाउस के अंदर लगी हुई हैं, जो जितनी भी बिना हाइब्रिड हैं उनमें थर्टी इंटू ट्वेंटी सेंटीमीटर या फिर थर्टी इंटू थर्टी सेंटीमीटर का स्पेसिंग रखते हैं प्लांट टू प्लांट और रो टू रो। इसके अलावा जो आउटडोर कल्टीवेशन के अंदर अदर वैरायटीज़ के अंदर सिक्सटी इंटू सिक्सटी सेंटीमीटर की दूरी रखी जाती है। However, from the management point of view, sixty into sixty centimeter ideal for the outdoor cultivation. अगर मैनेजमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जो साठ इंटू साठ की दूरी है आउटडोर कल्टीवेशन के लिए आइडियल मानी जाती है, मतलब बहुत ही अच्छी रहती है मेंटेनेंस पर्पज से। प्रिकॉशंस ड्यूरिंग प्लांटिंग, प्रिकॉशंस मतलब सावधानियाँ क्या रखनी चाहिए जब अपने प्लांटिंग कर रहे होते हैं। पहला तो रिमूव ऑल इमेच्योर, डेड और डिजीज्ड पार्ट। जो भी पौधे के ऊपर कोई कच्ची शाखा है, कोई सूखी हुई शाखा है या जिसके ऊपर इंसेक्ट लगा हुआ है उसको हटा देना चाहिए। ठीक है, पहले अपने जो पौधे नर्सरी से लेके आए हैं उनको अपने रोपण करना है, उन पौधों की बात हो रही है। ठीक है, उनके अंदर कोई कच्ची शाखा है, कोई आपको सूखी हुई शाखा लग रही है, कोई डिजीज़ वाला, उनको हटा देते हैं। Reduce the possibility of moisture loss by removing some leaves including dried and yellow leaves. और मॉइस्चर के लॉस को जितना हो सके कम करने के लिए उसकी जो पीली पड़ी हुई पत्तियां होती हैं या कोई सूखी हुई पत्ती है उन सबको हटा देना चाहिए, उस पौधे के ऊपर से हटा देते हैं। Plant should be immersed in zero point one percent Blitox solution that is one gram in one litre of water. मतलब ब्लाइटॉक्स का एक ग्राम पाउडर लेके एक लीटर पानी के अंदर घोल के एक सोल्यूशन बना लेते हैं और उसके अंदर प्लांट को इमर्स करते हैं, मतलब उसमें डुबोते हैं before planting to reduce the risk of fungal attack, कि जो फंगल अटैक है उसके रिस्क को कम करने के लिए, पौधों के ऊपर फंगल अटैक ना हो। ठीक है, तो ब्लाइटॉक्स एक फंजीसाइड है, उसके सोल्यूशन के अंदर इसको डिप कर देते हैं पौधों को लगाने से पहले। Planting should be done in well prepared bed और ट्रेंचेज और पिट। प्लांटिंग की जाती है जो पहले से तैयार, अच्छे से तैयार की हुई क्यारियाँ होती हैं या खाइयाँ होती हैं या खड्डे होते हैं, उनके अंदर पौधों को लगाया जाता है।
The soil should be should not be too wet और too dry at the time of planting. और जब प्लांटिंग कर रहे होते हैं उस समय मिट्टी ना तो बहुत ज़्यादा नम होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा नमी भी नहीं होनी चाहिए मिट्टी में, ना ही बहुत ज़्यादा उसमें सूखी हुई मिट्टी होनी चाहिए। ये कह लो कि ना ही एक मध्यम से टाइप का पानी वाली गीली मिट्टी होनी चाहिए। The budded portion of the plant should be planted 2.5 to 5 centimetre above the soil level and planted at the appropriate depth. जो बडेड पोर्शन होता है, यानी कि जहाँ पे अपने उस पौधे के अंदर कलिकायन किया हुआ है, तो उसको ज़मीन से पाँच ढाई से पाँच सेंटीमीटर ऊपर रखा जाता है, मिट्टी के कांटेक्ट में नहीं आने दिया जाता, ठीक है। इस हिसाब से उस पौधे की आ, लगाया जाता है ज़मीन के अंदर। When the soil around the stem should be separate by the by the feet and press firmly, this will remove the air in the soil which will help the roots to come in contact with the soil particles and the intake of water and nutrient through the roots. जो मिट्टी चारों तरफ पौधे के अंदर पौधा लगाने के बाद होती है, उसको पैरों से फैलाकर अच्छे से पैरों से दबा दिया जाता है, जिससे कि उसके अंदर जो एयर है वो निकल जाए और जो मिट्टी जड़ें हैं वो सीधी डायरेक्ट जो सोयल है उसके कांटेक्ट में आ जाएं, और जो कांटेक्ट में आने के बाद जितना भी उसमें न्यूट्रिएंट्स हैं या पानी है वो अपटेक कर सके, इनटेक कर सके, मतलब वो उसको खींच सके उनमें से न्यूट्रिएंट और को, तो उसमें से पॉकेट, एयर पॉकेट नहीं रहना चाहिए, कहने का मतलब है अच्छे तरह से उसको दबा देना चाहिए। उसके बाद the bed should be irrigated immediately after planting. जो क्यारी है उसको प्लांटिंग या रोपण के तुरंत बाद सिंचित कर देना चाहिए, सिंचाई कर देनी चाहिए। Planting time depend mainly on the climatic condition of the area. जो प्लांटिंग टाइम है मतलब रोपण का समय है, मेनली डिपेंड करता है कि उस क्षेत्र की क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है, मतलब मौसम कैसा है वहाँ का। In areas where severe winter planting can be done either in the autumn और in early spring when the plant are in dormant condition and are easy to handle. और जहाँ पे बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, ठीक है, टेम्परेट रीजन होते हैं, जाने कहने का मतलब, वहाँ पे ज़्यादातर पतझड़ के मौसम के अंदर या फिर जो बसंत की अर्ली बसंत होता है उसमें रोपण किया जाता है, क्योंकि उस समय पौधा डोरमेंट होता है और आसानी से उसको कैरी किया जा सकता है, हैंडल किया जा सकता है, ठीक है, उस समय ज़्यादातर प्लांटिंग करनी चाहिए। The best season for better planting in rainy और विंटर, रेनी एंड विंटर। पर बेस्ट सीजन है जो प्लांटिंग का जनरली वो रेनी से लेके विंटर सीजन तक होता है, यानी कि जून से लेके अक्टूबर तक का टाइम बहुत ही अच्छा होता है प्लांटिंग करने के लिए गुलाब के लिए। Support the plant immediately after planting, और जैसे ही प्लांट आप लगा दिया उसके बाद उसे एक सहारा दे दिया जाता है कि भाई उसका तना बैंड ना हो, साथ में कोई बैम्बू की स्टिक लगा दी जाती है, ठीक।
फिर है नेक्स्ट है irrigation. Water logged conditions are not good for rose cultivation. Water logged कह लो जल भराव वाली स्थिति गुलाब के लिए अच्छी नहीं रहती, पानी भरा हुआ खेत में नहीं रहना चाहिए। The frequency of irrigation depend on the stage of growth, soil texture, climate and production area और टाइप ऑफ पोटेरी cultivation. यानी कि जो फ्रिक्वेंसी है, बारंबारता है, पानी आप कितने टाइम बाद दोगे वो डिपेंड करता है कि पौधे की कौन सी अवस्था में है पौधा, मिट्टी का प्रकार कैसा है, या क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है, सर्दी है या गर्मी है, या फिर प्रोडक्शन एरिया कैसा है, या फिर आपने किस प्रकार से उसको गमले में लगाया हुआ है, ठीक है, ये डिपेंड करता है इसके ऊपर कि आप कितना पानी दोगे। In general irrigated rose once a week और ten days in winter and twice a week in the summer season. Generally जो इरिगेशन दिया जाता है वो एक वीक के अंदर, एक सप्ताह के अंदर एक बार दिया जाता है, पर यहाँ फिर ये कह लो कि दस दिनों के अंतराल पर आ, सर्दियों के अंदर और गर्मियों में एक वीक के वीक के अंदर दो बार सिंचाई की जाती है। वीक के अंदर दो बार सिंचाई गर्मियों के अंदर की जाती है। Drip irrigation is ideal for roses. Drip irrigation जो है वो गुलाब के लिए बहुत ही अच्छा होता है, आइडियल होता है, ठीक है। Excess salt in water is harmful to the rose plant and resulting in chlorosis, tip burning and reduction in flower yield and stem length. पानी के अंदर अगर साल्टी पानी है, सिंचाई कर रहे हो आप उससे, तो इससे क्या होगा कि पौधे में क्लोरोसिस होने की संभावना रहेगी, या फिर जो टिप बर्निंग होती है, यहाँ कह लो कि किनारे जलने स्टार्ट हो जाते हैं, बर्निंग होनी स्टार्ट हो जाती है उनकी, या फिर ये भी होता है कभी-कभी कि आपकी फ्लावर यील्ड है वो कम हो जाए, या फिर जो फ्लावर स्टॉक की लेंथ है वो कम हो जाए, ठीक है। तो एक्सेस साल्ट वाला पानी हार्मफुल रहता है रोज़ के लिए। इसके बाद के जो भी पॉइंट हैं, लेक्चर काफ़ी लंबा हो गया था, मुझे लग रहा है फोर्टी फाइव से ऊपर ही हो गए होंगे मिनट। तो नेक्स्ट जो पार्ट होगा इसी का सेकंड पार्ट में अपने डिस्कस करेंगे। जैसे उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रह गए हैं, प्रूनिंग रह गया है रोज़ का, इसके अलावा विंटरिंग जो कल्चर स्पेशल कल्चर प्रैक्टिस है प्रून, इसके अलावा विंटरिंग, फेडेड फ्लावर को हटाना, रिमूव फेडेड फ्लावर्स, या फिर हार्वेस्टिंग यानी कि स्टेज कौन सी होनी चाहिए हार्वेस्ट के लिए, या फिर रोज़ के स्टैंडर्ड्स जो स्टैंडर्ड क्या है, जब मानक क्या है जो अपने विदेशों में भेजते हैं तो उनकी क्या क्वालिटी होनी चाहिए गुलाब की, वो क्या देखते हैं। ऐसे बहुत से टॉपिक अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कवर करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।